आज हम बनाएंगे अमरूद की एक नई तरीके से नई रेसिपी बनाएंगे जो बेहद आसान और बहुत ही सिंपल है खाने में बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार बनते हैं तो आप भी ज़रूर ट्राइ करें इस रेसिपी को यहाँ पर हमने ले लिया है यह हमारे पास 600 गरा यह देखें यहाँ पर हमारे अमरूद में बहुत ही कम बीज है बीज को हमें नहीं डालना है सिर्फ अमरूद के गूदे से ही बनाना है महलवा यहाँ पर हमने इसे अच्छे से ग्रेट कर लिया है अगर आप छोटे वाले अमरूद से बना रहे हैं जिनमें बीज ज्यादा तो आप काटके कुकर में रख दीजिए एक सीटी लग जाए फिर उबलने के बाद आप उसे चान लीजिए बीज उसका निकल जाए उसके बाद आप उसे बना लीजिए यहां पर हमने एक चुकंदर ले लिया है इसे भी हम कदूकस कर लेंगे ग्रेट कर लेंगे अच्छे से ताकि इसमें कलर अच्छा बहुत ही बहतरीन फ्लेवर आए चुकंदर को भी हमें अच्छे से ग्रेट कर लेना है इसमें यह हलुआ खाने में बहुत ही टेश्टी और लजीज बनते हैं चुकंदर का जो फ्लेवर है इसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है और खाने में नहीं बहुत ही अच्छे और टेस्ट अपने चुकंदर को भी अच्छे से ग्रेट कर लिया है हम फ्राइपें में डालेंगे घी हाप कब खी एड़ कर देंगे हम यह हमारा गरम हो चुका है हम इसमें डाल देंगे चार इलाइची एड़ करेंगे ग्रेट किया हुआ और चुकंदर इन्हें में अब दो मिनट के लिए अच्छे से भूनना है दो मिनट भूनने के बाद ये अच्छे से सॉफ्ट हो गया है अब हम इसमें हापकब दूद एड़ कर देंगे यहाँ पे फुल क्रीम वाला ही दूद एड़ किया है आप चाहें तो नॉर्मल दूद एड़ कर दें अम्रूत का अलग ही मिठास होता है तो सक्कर आप अपने टेस्ट के हिसाब से ही डालें हम यहाँ हापकब सक्कर एड़ कर रहें हम इन्हें धक देंगे पांच मिनट के लिए हमें इन्हें धक के पकाना है पांच मिनट हमारा हो चुका है हम हम इने खोल के देखते हैं अब हम इसमें डालेंगे काजू बदाम रोष्ट किया हुआ इस काजू बदाम हमने अच्छे से घी में रोष्ट कर लिया है हम इन्हें भी इसमें डाल देंगे हमने 200 ग्राम खोया ले लिया है जिसे हमने अच्छे से घी में रोष्ट कर लिया है खोया भी एड़ कर देंगे अच्छे से मिक्स करेंगे यह अमरूद और चुकंदर का हलुआ हमारा मासलस बहुत ही अच्छा और बहुत ही टेश्टी बना है अब हम इने फुल फ्लेम पे दो मिनाट तक और भूनेंगे हलुआ हमारा बहुत ही बहुत ही बहुत ही बन के रेड़ी हुआ है अब हम गैस को बन कर देंगे इसे निकाल लेंगे एक प्लेट में आप चाहें तो इसके ऊपर से थोड़ा और घी एड़ कर दें अलस हलुआ हमारा बहुत ही बहतरीन रेडी हुआ है अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे अब हम इसे थोड़ा सा डिकोरेट करेंगे अलस है अमरूत के हलुए हमारे बहुत ही टेश्टी और बहुत ही लजीज बने हैं तो आप भी जरूर इन रेस्पी को ट्राइ कीजिएगा और फिर हमें कमेंट करके बताईएगा कि ये अमरूत का हलुआ आपका कैसा वना मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए अला